नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश गरंट गंगा में। नमस्कार दोस्तों अगर आप गुड का ये उपाय कर लिया जो हम आपको बताने जा रहे हैं न केवल अपने जीवन में हर। करने में मदद करती है और पुरे जीवन में समरिध्धी का कारक बनती है ऐसी ही चीजों में से एक चीज है गुड आपको बता दे दोस्तों गुड हमारे भारतिय किचिन का एक मुख्य हिस्सा होती है गुड में मौजूद कई औश्धिक गुणों की वजह से इसे कई तरह की खाने की सामगरी में इस्तमाल। किया जाता है जोतिशियों की माने तो माना जाता है जीवन में चल रही कई प्रकार की समस्याओं का निवारन होता है गुड। किया जाता है जो हमारे घर को सुख समरिधी से जोर देता है इस कार्य में आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं दोस्तों यकीन मानिए इसमें आपको गुड खाने की कोई जरूरत नहीं है बलकि कुछ गुड के टुक्रे आपको चाहिए और हमारे विडियो में बताए हुए उपायों को सही तरीके से आप कर लीजिये ना केवल आपके जीवन से हर प्रकार की परेशानी चली जाएगी बलकि अपने जीवन में आप सुख समरिधी आते हुए देखेंगे हो सकता है आपको यह सारे उपाय अंधविश्वास की बा का उपाय किया जाए तो कभी भी ये उपाय विफल नहीं जाता है रविवार का जो दिन होता है वो भगवान सूर्य देव जी को समर्पित होता है सूर्य देव जी के हाथों में ही आपके जीवन के ग्रहों का नियंतरन होता है ऐसा माना जाता है कि अकेले आप सिर्फ सूर् बात भी देखी होगी कि जो आपके घर के बड़े बुजुर्ग होते थे, वह प्रत्येक रविवार को भगवान सूर्य देव जी को जल अर्पित अवश्य ही करते थे, क्योंकि आपके घर के बड़े बुजुर्गों हो गए या पुराने लोग हो गए, उनकी ये बात पता है दोस्तों की भगवान सूर्य देव जी को अगर जल भर अर्पित कर दिया जाए, तो उनकी वह कृपा मिलती है, कि जिसके बाद जीवन से हर प्रकार की समस्याएं खत्म हो जाती है, लेकिन दोस्तों आपको यह बात नहीं पता होगी कि आखिर सूर्य देव जी को जल अर्प गुड के वह उपाय हम बताएंगे, जो आपने रविवार के दिन दो, चार, पांच, छे मिनट निकाल करके कर लिए, तो ना केवल आपके जीवन के हर दुख से आपको मुक्ती मिल जाएगी, बलकि सूर्य देव जी की क्रिपा से आपके तारे, आपके ग्रह, आपके इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि सूर्य देव जी की क्रिपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे सूर्य देव जी के आशिरवात से आपके जीवन, में आप बहुत उन्नती करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों अगर आप भी सच्चे सूर्य भक्त है, तो दोस्त पूरी सच्ची श्रधा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जै सूर्य देव जी की देखिए, दोस्तों अब जीतने भी हम आपको उपाय बताने जा रही हैं, ये ऐसे सट उपायों को कहीं पर लिख लीजिए, इन उपायों को करने की मुहूर, तक क्या है वो भी लिख लीजिएगा सबसे पहले जो प्रयोग है, वह एक ऐसा प्रयोग है, जो आपके जीवन के हर प्रकार के दोश को खत्म कर देगा, आप मिहंत करते हैं, आप परिश्रम करते हैं, आपको उसका फल नहीं मिलता है, आपके घर में रोज लड़ाई जगडा होता रहता है, आपके घर की बरकत रुप गई है, उन्नती रुप गई है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा ही परिशान है, तो इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है? इसकी मुख्य वजह है कि आपके जीवन में मंगल दोश है, शनी दोश है, या मान लीजिए आपकी कुंडली में सूर्य दोश है, या हो सकता है कि आपकी कुंडली में चंद्रमा नीच राशी पर, चला गया हो तो दोस्तों हर प्रकार के दोश के लिए आपको अलग-अलग उ आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे, उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी, लेकिन इसके लिए कुछ चीज आपको चाहिए होंगी, जैसे एक तामबे का लोटा आपको लेना है, प्रत्येक रविवार को नहाने धोने के बाद, एक तामबे का लोटा लीजे, उसमे आपको 21 चावल के दाने डालने हैं, थोड़ी सी कुमकुम डालनी है, कुमकुम का मतलब होता है, जो आप लोग तिलक लगाते हैं, उसमें कुमकुम का इस्तिमाल होता है, पूजा घर में बड़े आराम से मिल जाती है, कुमकुम थोड़ा सा डाल दीजिए, एक चुटकी, एक लाल गुलाब डाल दीजिये और थोड़ी सी गुड की धेली डाल दीजिये सुबह नहा लिया आपने धोलिया सफेद वस्तर का धारन कर लीजिये अपने घर की छत पर जाईए अब आपको यही पानी जो आपने जिसमें आपने कुमकुम चावल गुड डाला है ये आपको सूर्य देव जी को चड़ाना है अब सूर्य देव जी को जब आप ये अर्पित करे तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो पानी रहा है उसकी गिरती हुई धार से ही आपको सूर्य देव जी को देखना है और ओम सूर्याय नमह का जाप करते रहना है जितनी देर पानी ग यह उपाय आप 11 रविवार कर लीजिए। तो दोस्तों आपके जीवन में कैसा भी दोश मंगल दोश, शनी दोश सूर्य दोश चंद। यक्ती की नौकरी लग गई है और आप वही के वही बैठे हुए हैं, आपकी नौकरी नहीं लग पा रही और आप इस चीज़ को लेकर के बड़ा ही तंग आ चुके हैं। बड़ा परेशान हो गए हैं, तो आपको क्या करना है, देखिए 11 रविवार आपको। यह उपाय करना है जो आपको हम बताने जा रहे हैं और आपकी मनचाही नौकरी आपको मिल जाएगी चाहे प्राइवेट नौकरी हो या सरकारी नौकरी कुल मिलाकर आपके जीवन में आपको एक नौकरी मिलेगी ही मिलेगी क्या करना है, आपको प्रतेक रविवार को सबसे पहले नहां लीजिये धो लीजिये आप लोग साधा जल भी चाहे तो भगवान सूर्य देव जी को चढ़ा सकते हैं या जो अभी हमने आपको जो मिश्रन बताए थे चावल कुम कुम। गंगाजल और गुड के उस तरीके से भी आप चढ़ा सकते हैं, भगवान सूर्यदेव जी को जल चढ़ाने के बाद एक सौ ग्राम पांच सौ ग्राम जैसी आपकी इच्छा हो थोड़ा सा। जीवन में हर प्रकार के दुख से बच सकते हैं, तीसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रही हैं, दोस्तों वह है, बाधाओं पाने से मुक्ती का उपाय दोस्तों एक बात का ध्यान। गुर और पानी ले लीजिएगा और उसके बाद निकलेगा अब मान लीजिये आपको डाइबिटीज है, तो आपको क्या करना है, आप घर से निकलने से पहले एक लाल कपड़े में थोड़ी सी गुर की धेली रख करके अपने दाए जेब में रख दीजिएगा, और फिर अ पाने वाली दोश बाधाए होता है, वो गुर सोख लेता है, और आप आपके कार्य में सफल हो जाते हैं, अच्छा दोस्तों आपके जीवन में आपका दुरभाग्य एक दम आपके पीछे ही पड़ गया है, आप इस चीज़ को लेकर के बड़ा ही परेसान है, तो पांच र देवताओं का वास होता है, गाय के गोबर में मालक्ष, मी जी का वास होता है, गोमूत्र में मा गंगा जी का वास होता है, गाय की सिंग के बीच में भगवान भोलेनात का वास होता है, मतलब गाय जो है, वह ऐसी हमारी मा नहीं कही गई है, दोस्तों गाय को मा कहने की कई व तो दोस्तों आपका दुरभाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा क्योंकि यहाँ पर आपको 33 कोटी देवी देवताओं के साथ महादेव माता लक्षमी जी माता गंगा जी का आशिरवाद मिलेगा और आप अपने जीवन में अपने भाग्य से मुक्त हो जाएंगे अब जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं यह उपाय थोड़ा ध्यान से सुनिएगा यह बहुत ही साधारण सा उपाय है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन से धन संबंधित परेशानिया से आपको मुक्ती मिल जाए तो आपको क्या करना चाहिए देखिए आप लोगों को रविवार के दिन रविवार का दिन क्योंकि सूर्य देव जी का दिन होता है इस दिन अगर आप लोग एक कंबल हो गया या कोई ऐसी चीज हो गई जिससे किसी गरीब की मदद हो सके उसमें थोड़ा सा गुड रखकर के दान कर दीजिए कंबल हो कपड़ा हो गया छतरी हो गई ऐसी जिससे किसी भी गरीब व्यक्ती का मदद हो सके या चावल ही हो गया इसमें थोड़ा सा गुड रखकर के किसी भी व्यक्ती को जो मंदिर के बाहर बैठे बिक्चुक होते हैं उनको अगर आप दान कर दें तो इससे आपको सूर्य देव जी की असीम क्रिपा प्राप्थ होती है और दोस्तों आपके जीवन में जो बेफिजूल खर्ची हो रही है वो बेफिजूल खर्ची रुक जाती है आपके जीवन में जो परेशानिया दिक्कत है वो हमेशा के लिए समाप्थ हो जाती है अगर नौकरी और कारोबार में बा चाहीं नौकरी मिलती है और कारोबार में भी तरक्की होती है। इसके लिए रविवार के दिन सूर्य देव की पूजा जरूर करनी चाहिए। आप हर दिन सूर्य देव की उपासना नहीं करते हैं तो भी रविवार के दिन सूर्य देव की पूजा जरूर करें। रविवार के दिन आदित्य हरिदय स्तोत्र का पाठ करने से सूर्य देव प्रसंद होते हैं और भक्तों की सारी मुश्किले दूर करते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को यही पर समाप्त करते हैं।